Hi students, welcome to Counselling Adda 24/7। Myself Arshpreet Kaur, your physics educator. So आज इस एक वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस बार NEET 2024 की अगर हम बात करें तो First Round की कट ऑफ्स क्या गई हैं रिस्पेक्टिव एम्स की, एंड राउंड टू में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कट ऑफ कितनी जाएगी, कौन से एम्स में कितना सीट लेफ्ट है, आ, क्या पूरा डिटेल है आपको पता चलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं so don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon. So let us begin with no more delays. First college यार पता ही है सबका फेवरेट aiims delhi. AIIMS Delhi में अगर हम बात करें तो इस साल की जो कट ऑफ गई है वो बेटा जनरल कैटेगरी की अगर बात करें तो 715 स्कोर गया है और अगर हम रैंक की बात करें तो 47 is the all India rank जिस पे आपकी कट ऑफ गई है। ठीक है, ईडब्ल्यूएस की बात करें 710, एआईआर 214, ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो 710 आपका जो है रैंक एंड एआईआर अगर हम बात करें 186, एससी कैटेगरी की बात करें 705 is basically the marks, अगर एआईआर बात करें तो 647 एंड एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो 700 is the cut off and AIR is 1150। मैं आपको इस वीडियो में ट्वेंटी एम्स के कंप्लीट कट ऑफ के बारे में बताने वाली हूँ First Round के बारे में, एंड आपका जो भी फेवरेट एम्स है जहां पर आप एडमिशन अपकमिंग ईयर में लेना चाहते हैं 2025 में, या फिर आपको इस साल जहां पर एडमिशन मिला है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। नेक्स्ट अगर हम चलें एम्स जोधपुर तो जनरल बेटा 710 आपका कट ऑफ गया है, ईडब्ल्यूएस का अगर हम कट ऑफ बात करें 705 तक गया है, OBC 705, SC 685, ST 675 and this is respectively the AIRs on these scores जहां पर आपका जो है कट ऑफ गया है First Round का। फिर नेक्स्ट अगर हम बात करें एम्स भोपाल, एम्स भोपाल में बेटा जनरल की अगर बात करें तो 705 is basically the cut off score, AIR 510, EWS की बात करें 701, एआईआर 1013, ओबीसी की बात करें 701, एआईआर 992, एससी की बात करें 684, एआईआर 5850, एसटी की बात करें तो 665 is the score and AIR is बेटा अप्रोक्सीमेटली 15,645। नेक्स्ट अगर हम बात करें एम्स भुवनेश्वर तो बेटा एम्स भुवनेश्वर में अगर आप देखेंगे कट ऑफ क्या गई है तो देखो जनरल कैटेगरी की ऑलमोस्ट सारे एम्स का बेटा 700 अबव ही जाता है। आप इवन 2025 के भी अगर स्टूडेंट है और आप इस वीडियो पर आ गए हैं तो आप ये ज़रूर से समझ के चलेगा कि बेटा अगर एम्स में एडमिशन लेना है तो जनरल से अगर आप बिलोंग करते हो, कोई कोटा नहीं है आपके पास, तो 700 अबव स्कोर ही आपको लेकर आना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे बात करें 705 is basically the cut off score, अगर एआईआर बात करें तो 594 is respectively the आपके पास ऑल इंडिया रैंक। ईडब्ल्यूएस की बात करूंगी तो 696 is basically the cut off score and AIR is approximately बेटा 1790।
ओबीसी कैटेगरी की अगर आप बात करते हो तो 700 आपके पास स्कोर गया है और एआईआर गया है 1252। एससी की बात करूंगे 679 is basically the marks cut off score and AIR गया है 7879 एंड एसटी की बात करूंगे 662 is the cut off, AIR is 17557। Let's move on to the next AIIMS, that is AIIMS Rishikesh. AIIMS Rishikesh में बेटा कट ऑफ जो गई है वो गई है कुछ इस तरीके से, जनरल की गई है 705, EWS 700, OBC 700, SC 677 and ST is 660। This is respectively the all India ranks. And, uh, further अगर हम यहाँ पे बात करें बेटा AIIMS ऋषिकेश में तो आपके पास एसटी का जो कट ऑफ गया है that is 660। तो बेटा आप, uh, ये चीज़ मान के चलिए कि अगर Top AIIMS की बात करें, है ना, अगर आप ओवरऑल Top AIIMS देख रहे हैं, aiims delhi की अगर बात कर रहे हैं 700 तक कट ऑफ गया है, अगर AIIMS Jodhpur की बात करें 675 तक कट ऑफ गया है, तो, अ, अप्रोक्सीमेटली बेटा जो कट ऑफ रह रहा है वो 650 अबव ही रह रहा है for the ST category as well, right. अगर नेक्स्ट हम aiims nagpur की बात करते हैं तो जनरल बेटा अगेन आप देखेंगे कि 701 तक कट ऑफ गया है, रिस्पेक्टिवली ये रैंक्स हैं। ईडब्ल्यूएस में 696, ओबीसी में 696, एससी में 673, एसटी में six six, uh, 655 is the cut off in AIIMS Nagpur and this is respectively the, uh, AIRs यानी कि ऑल इंडिया रैंक्स। अब एम्स में एडमिशन लेना, AIIMS कॉलेज में एडमिशन लेना सब बच्चों का ख्वाब होता है, बट यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा गाइड करना चाहूँगी कि अगर आप नॉट सो पॉपुलर AIIMS में एडमिशन पा चुके हैं और स्टेट काउंसलिंग के अंडर आपने कोई स्टेट का टॉप कॉलेज पा लिया है तो always go for the top college, not for the AIIMS। I will recommend this, क्योंकि बच्चे यूजुअली AIIMS के पीछे बहुत पागल हो जाते हैं कि हमें AIIMS में ही एडमिशन लेना है, बट बेटा कॉलेज रेपुटेशन, कॉलेज का, अ, है ना, सब अंदर का इंफ्रास्ट्रक्चर तो छोड़ो, वो एक बात है, है ना, फैकल्टीज, वहाँ की पढ़ाई कैसी है, लैब्स कैसी हैं, है ना, अ, वहाँ से जब आप एमबीबीएस करके निकल रहे हो तो क्या स्कोप है, वो सब चीज़ें भी मैटर करती हैं। तो सिर्फ ये मैटर नहीं करता कि आपको AIIMS में एडमिशन मिल रहा है, ये मैटर करता है कि अगर आपको स्टेट काउंसलिंग का भी कोई बहुत अच्छा कॉलेज मिल रहा है तो you should go for that, right. Next अगर AIIMS Raipur की बात करें तो जनरल में बेटा 700, ईडब्ल्यूएस में 695, ओबीसी में 696, एससी में 670, एसटी में बात करें तो 646 and this is respectively the AIRs। Next AIIMS Patna की बात करें तो जनरल में बेटा 700, ईडब्ल्यूएस में 695, ओबीसी में बात करें 695, एससी में बात करें 665 एंड एसटी में बात करें तो 640 and this is respectively the AIRs। Next AIIMS Bathinda की अगर हम बात करें तो जनरल में बेटा 700 गई है कट ऑफ First Round की, ईडब्ल्यूएस में 690, ओबीसी में 693, एससी में सिक्स, अ, 705। आप यहाँ पे बेटा, अ, कट ऑफ देखिए 705 बहुत होती है। नेक्स्ट एसटी की बात करें तो 700 आपके पास कट ऑफ गई है, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे आपके पास रिस्पेक्टिवली ये AIRs हैं।
आगे चलिए, AIIMS Mangalagiri की बात करूंगे तो जनरल में बेटा 696 गया है कट ऑफ, ईडब्ल्यूएस में 690, ओबीसी में 690, एससी में 656, एसटी में बात करेंगे तो 634 and this is respectively the AIRs. Next AIIMS Rajkot की अब अगर हम बात करें तो जनरल में 696 गया है बेटा कट ऑफ, ईडब्ल्यूएस में 696 गया है, ओबीसी में 691, एससी में 655, एसटी में 640 and this is respectively the AIRs. I hope आप ये कट ऑफ से समझ पा रहे होंगे कि First Round जैसे ही बेटा खत्म होता है तो सबसे पहले जिन कॉलेजेस के हाथ खड़े होते हैं कि हमारी सीट्स तो ऑलमोस्ट फुल हो गई हैं या फिर फुल ही हो गई हैं, वो होते हैं एम्स कॉलेज, है ना। तो आप अगर ये एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि बहुत ज्यादा ड्रास्टिक डिफरेंस आ जाएगा सेकेंड राउंड की, है ना, कट ऑफ में, तो ऐसा नहीं होता है। First Round में यूजुअली जितने भी एम्स हैं बेटा उनकी सीट्स जो हैं वो फिल हो जाती हैं। कभी ऐसा होता है कि आ, कोई ऐसा एम एम कॉलेज एम्स कॉलेज में आपको एडमिशन मिल गया, आप वहां पर नहीं जाना चाहते हैं, जैसे कि एम्स मदुराई की अगर हम बात करें, आगे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी उसके कट ऑफ स्कोर्स को भी, तो बच्चे प्रेफर करते हैं कि एम्स मदुराई के कंपैरिजन में अगर कोई और कॉलेज मिलता है तो हम वहां पर चले जाएंगे, ठीक है। तो वहां पर बेटा सीट्स वैकेंट हो जाती हैं, तो इवेंचुअली आपका सेकंड राउंड में सीट्स चली जाती हैं, सीट मैट्रिक्स में चली जाती हैं। इवन कि कहीं कहीं मॉपअप राउंड में भी बेटा एक दो सीट अगर खाली हो जाती है तो उस हिसाब से आपको एडमिशन मिल जाती है। तो एज सच आप कुछ ऐसे एस्टिमेशन नहीं लगा सकते कि इतना कट ऑफ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। नियर अबाउट ये जो मैं आपको कट ऑफ्स बता रही हूँ First Round की गई हैं, अगर आपका रैंक नियर अबाउट this है, अगर कोई सीट खाली होती है तो there are chances कि बेटा आपको वहां पर एडमिशन मिल सकती है, ठीक है। नेक्स्ट, I hope आपने एम्स राजकोट की पूरी कट ऑफ देख ली है। उसके बाद अगर हम एम्स गोरखपुर की बात करते हैं तो जनरल में 695, ईडब्ल्यूएस में 690, ओबीसी में 695, एससी में 655, एसटी में it is 631 and this is respectively the AIRs. AIIMS Kalyani की बात करूंगी, जनरल में 696, ईडब्ल्यूएस में 689, ओबीसी में 690, एससी में 659, एसटी में it is 621। AIIMS Bibi Nagar में अगर आप बात करोगे तो जनरल में it is six six ninety six, EWS में 690, ओबीसी में 690, एससी में 655 एंड एसटी में it is 635। And again बेटा this is basically the AIRs. Next AIIMS Bilaspur की अगर बात करूंगे तो जनरल में इट इज 695, ईडब्ल्यूएस में 689, ओबीसी में 690, एससी में 654, एसटी में इट इज 630। नेक्स्ट एम्स रायबरेली में अगर आप बात करोगे तो जनरल में इट is near about 695, EWS में बेटा 690 पे कट ऑफ गई है, ओबीसी में बात करूंगे 691 पे गई है, एससी में 653 पे गई है और एसटी पे इट इज 629। एंड बेटा ये आपके ऑल इंडिया रैंक्स गए हैं। फिर uh, एम्स देवगढ़ में बात करूंगे, अगर आप देवगढ़ में बात करोगे तो जनरल पे बेटा it is 691, EWS में 686, ओबीसी में 690, एससी में 649 एंड एसटी में इट इज 619। एम्स गुवाहाटी में अगर आप देखेंगे तो जनरल का बेटा आपके पास 690 कट ऑफ गया है, ईडब्ल्यूएस का 685 गया है, ओबीसी का आपका 686 गया है, एससी का 649 गया है एंड एसटी का आपका 620 गया है। एंड ये बेटा आपके ऑल इंडिया रैंक्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एम्स जम्मू की अगर मैं बात करूं तो एम्स जम्मू बेटा आपका जनरल पे जो कट ऑफ गया है वो गया है 690, ऑल इंडिया रैंक 3787, ईडब्ल्यूएस में 685, ऑल इंडिया रैंक 5197, ओबीसी में 686, ऑल इंडिया रैंक इज 4567, एससी में बात करें 645, ऑल इंडिया रैंक इज नियर अबाउट बेटा 30320। अगर एसटी की बात करें तो 635, ऑल इंडिया रैंक इज 40302। नेक्स्ट एम्स मदुराई, ये सबसे लीस्ट रेटेड एम्स है, यहाँ पर बच्चा यूजुअली प्रेफर नहीं करता है अगर एडमिशन मिल जाता है, बट वो कहते हैं ना बस कि एम्स में एडमिशन मिल गया है, एम्स मदुराई हो या को, कोई भी हो, मैटर नहीं करता। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पर बेटा आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना है। अगर आपको कोई ऐसे एम्स में एडमिशन मिल रहा है जहाँ से स्कोप ज़्यादा नहीं है, यानी कि जहाँ का, जहाँ से अगर आप एमबीबीएस करोगे तो इतना फायदेमंद नहीं है एज कंपेरेटिव टू कि आप किसी स्टेट के कॉलेज, हाई रेटेड कॉलेज से आप एमबीबीएस कर लो। तो बेटा आप प्लीज़ ध्यान से इस चीज़ पे है ना चलो, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये मैटर नहीं करता कि आप एम्स में जा रहे हो, ये मैटर करता है कि आप टॉप कॉलेज में जाने चाहिए, ठीक है। तो एम्स मदुराई की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी जो कट ऑफ है बेटा ये एक्सपेक्टेड नहीं है कि इतनी हाई कट ऑफ जाएगी, बट स्टिल यहाँ पर भी कट ऑफ जो है वो बहुत हाई गई है। जनरल की बात करूँगी 686 is basically the cut off, 4454 is rank, EWS में 682, ऑल इंडिया रैंक 6186, OBC 685, SC 654, sorry 644, ST is 615. So this is respectively all uh, the AIIMS cut off for 2024 round 1. अब राउंड 2 की बात करें तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, बहुत ज्यादा मार्क्स में अंतर नहीं आने वाला है, नियर अबाउट यही बेटा कट ऑफ रहने वाली है, फाइनल कट ऑफ आप इसी को मान के चलो। हो सकता है कि आ, कोई बच्चा जो है वो एम्स को छोड़ दे स्टेट काउंसलिंग के आ, दौरान, जो उसको कॉलेज मिला है वो उसके साथ चला जाए, तो उस केस में बेटा सीट वेकेंट हो जाएगी और आपको एडमिशन मिल सकता है, ठीक है। तो इसमें हम कोई बहुत बड़ा एस्टिमेशन नहीं लगा सकते हैं कि कट ऑफ इतनी जाएगी, बिकॉज aiims delhi में बात करें तो बेटा चांसेस तो रहते ही नहीं है कभी कि राउंड टू में aiims delhi की जो सीट है वो खुल जाए दोबारा।
बट वही कहते हैं ना यार कि जब लक साथ देती है तो कुछ भी हो सकता है। सो, आपने जब सेकंड राउंड की चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग करनी है तो वो उस हिसाब से ही करनी है बेटा कि आपको सीट मैट्रिक्स के बारे में अच्छे से पता हो, आपको प्रेफरेंसेस को सेट करना आता हो। अगर आपको इसमें हेल्प चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से पूछिए, हम आपके लिए वीडियो बना देंगे इस चैनल पे। साथ ही साथ बेटा अगर मैं ओवरऑल क्रक्स समरी दूं इस वीडियो का तो बेटा Top 5 AIIMS की जो कट ऑफ गई है वो 705 से ऊपर गई है। अगर Top 10 AIIMS की बात करें तो 696 से ऊपर गई है कट ऑफ। Top 15 AIIMS की बात करें 695 से ऊपर गई है। देन अगर हम बात करते हैं Top 20 AIIMS की तो it is approximately the cut off is 685। So I hope you like the video. इसके अलावा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आपके काउंसलिंग प्रोसेस में, so do comment in the comment section. Don't forget to like the video as well as subscribe to the channel and press the bell icon. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन स्टे ट्यून्ड।